नमस्कार दोस्तों, EXAM मित्र में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आशा करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे बिहार BCECE Nursing के एंट्रेंस एग्जाम के फॉर्म है वो कब फिल किए जाएंगे, Eligibility क्राइटेरिया क्या रहेगा, कौन-कौन फॉर्म है वो फिल कर सकते हैं, Exam Pattern क्या रहेगा, Seat Matrix क्या रहेगी, Exam Fees कितनी लगेगी और साथ ही जो भी बिहार BCECE Nursing से रिलेटेड अन्य डिटेल्स रिक्वायर्ड है तो वो आपको इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। तो आप वीडियो को शुरू से अंत तक ज़रूर देखिए। और दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को Subscribe कीजिए और बेल आइकन को ज़रूर दबाइए, जिससे कि आने वाले सभी वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आपको मिल सके। दोस्तों बिहार BCECE Nursing से फॉर्म एंट्रेंस एग्जाम के फॉर्म रिलेटेड या admit card related, counselling related या स्टडी मटेरियल आपको कहाँ से पढ़ना है, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर, सभी डिटेल्स आपको हमारे चैनल पर प्राप्त हो जाएगी। तो अगर आपने हमारे चैनल Subscribe नहीं कर रखा तो Subscribe कर लीजिए और जैसे ही लेटेस्ट अपडेट आती है तो उसका वीडियो आपको प्राप्त हो जाएगा, उसकी नोटिफिकेशन आपको प्राप्त हो जाएगी। तो आप चैनल को ज़रूर Subscribe कीजिए। तो दोस्तों Eligibility क्राइटेरिया, Exam Pattern और जो भी रिक्वायर्ड डिटेल्स है कि जो इन्फॉर्मेशन आपको चाहिए तो वो आपको इस वीडियो में प्राप्त हो जाएगी। तो दोस्तों जिस तरीके से सेंटर के द्वारा पैरामेडिकल या नर्सिंग कोर्सेज के लिए एग्ज़ाम कंडक्ट करवाए जाते हैं, उसी तरीके से स्टेट लेवल पे भी हर एक स्टेट में नर्सिंग, BCECE Nursing और पैरामेडिकल कोर्सेज, जो बी फार्मा, डी फार्मा सभी के लिए जो एंट्रेंस एग्ज़ाम वो कंडक्ट करवाए जाते हैं। तो उनका क्या सिलेबस रहता है, किस तरीके से एग्ज़ाम मोड होता है, पैटर्न क्या रहता है, तो सारी डिटेल्स में दोस्तों आपको हमारे चैनल पे समय समय पर जैसे ही इसका प्रोस्पेक्ट जारी किया जाता है, गाइडलाइन जारी की जाएगी, तो आपको समय समय पर वीडियो के माध्यम से इन्फॉर्मेशन प्राप्त हो जाएगी। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बिहार BCECE Nursing से रिलेटेड आपको डिटेल्स में बताऊंगा। तो जो नेम ऑफ एग्जामिनेशन है दोस्तों उसे Bihar combined entrance competitive examination, जिसे BCEC के नाम से भी जानते हैं, BCEC के नाम से भी जानते हैं। और कंडक्टेड बॉडी है वो कौन करवाती है, तो दोस्तों ये BCEC भी करवाती है, Bihar combined entrance competitive examination board. इस बोर्ड के द्वारा ये एग्ज़ाम है वो कंडक्ट करवाया जाता है और ये एनुअली होता है, साल में एक बार होता है ये। और ये होता है दोस्तों, इसका जो मोड होता है वो पेन पेपर मोड होता है। ड्यूरेशन ऑफ द एग्जामिनेशन दोस्तों, तो इसकी साढ़े चार घंटे की ड्यूरेशन होती है एग्जामिनेशन की, जिसमें डेढ़ घंटा प्रत्येक सेक्शन के लिए लगता है। इसमें सेक्शन कौन से हो गए दोस्तों, अगर आप BCECE Nursing का कर रहे हैं तो इसमें फिजिक्स हो गया, CHEMISTRY हो गया, बायोलॉजी हो गया। तो दोस्तों इसके लिए डेढ़ घंटा, इसके लिए डेढ़ घंटा, इसके लिए डेढ़ घंटा, तो इसे टोटल कुल मिला के साढ़े चार घंटे का ये ड्यूरेशन ऑफ एग्जामिनेशन होता है।
कोर्सेज ऑफर्ड बीएससी नर्सिंग के लिए ऑफर किए जाते हैं, साथ ही अन्य कोर्सेज भी है दोस्तों, तो उनके बारे में भी मैं आपको डिटेल्स में बताऊंगा। नंबर ऑफ सीट्स कितनी है तो दोस्तों 180 सीट है, गवर्नमेंट की है, टोटल की टोटल 180 सीट है। ये तीन कॉलेजेस के लिए है, तीन कॉलेज में 180 सीट है और 60 सीट ईच कॉलेज में, प्रत्येक कॉलेज में 60 सीट है। और ऑफिशियल वेबसाइट पे अगर आप देखना चाहते हैं तो दोस्तों ऑफिशियल वेबसाइट ये है, आप इसका यूआरएल भी ले सकते हैं। तो इस ऑफिशियल वेबसाइट के माध्यम से आप अप्लाई भी कर सकते हैं जैसे ही Application Form आएंगे। दोस्तों नेक्स्ट है इसकी Eligibility क्राइटेरिया की, कि Eligibility क्राइटेरिया क्या होगा। तो दोस्तों इसका Eligibility क्राइटेरिया देखिए तो Eligibility क्राइटेरिया है कि अभ्यर्थी ten plus two pass out होना चाहिए और वो बिहार स्टेट से होना चाहिए, फ्रॉम बिहार स्टेट, या तो आप बिहार स्टेट है उससे या सीबीएसई से अगर आपने कर रखा है तो वो आप एलिजिबल हैं। और इसमें आपके 45% इसमें मिनिमम रिक्वायर्ड है, 45% होने चाहिए। और कौन-कौन से सब्जेक्ट्स हैं, फिजिक्स, CHEMISTRY, बायो और साथ में इंग्लिश में भी आप पास आउट होने चाहिए। और कैंडिडेट की आयु है दोस्तों वो 17 वर्ष मिनिमम रखी गई है और आयु है वो आपकी थर्टी फर्स्ट दिसंबर 2021 से थर्टी फर्स्ट दिसंबर 2003 के बीच में आपकी एज होनी चाहिए। और इसके साथ ही दोस्तों इसमें जो हर स्टेट के लिए अलग-अलग क्राइटेरिया रहता है। अब जैसे बिहार के लिए है कि candidate parent should be domiciled in the state of Bihar, तो आपका जो डोमिसाइल सर्टिफिकेट है जिसे मूल निवास प्रमाण पत्र भी बोलते हैं वो बिहार का होना चाहिए, वही अभ्यर्थी इसके लिए एलिजिबल है। या आप रिफ्यूजीज हो, बिहार में रहते हो, रिफ्यूजीज हो, रजिस्टर हो तो आप इसके लिए एलिजिबल हैं। और आपके माता-पिता में से कोई भी अगर Bihar government, government of Bihar में अगर एम्प्लॉय है, चाहे वो रहते किसी दूसरे स्टेट के हो, उनका दूसरे स्टेट से मूल निवास प्रमाण पत्र, लेकिन अगर वो बिहार में गवर्नमेंट सर्वेंट है, मदर एंड फादर दोनों में से कोई भी, तो वो भी इसके लिए एलिजिबल होंगे। और सेंट्रल गवर्नमेंट और पीएसयू एम्प्लॉय जिनके माता जो अभी करंटली बिहार में पोस्टेड हैं, चाहे वो केंद्र की जॉब कर रहे हों या स्टेट बिहार की जॉब कर रहे हों, लेकिन अगर केंद्र की जॉब कर रहे हैं और अगर करंटली बिहार में पोस्टेड हैं तो वो भी इसके लिए एलिजिबल हैं। तो दोस्तों ये तो हो गया एलिजिबिलिटी, Eligibility क्राइटेरिया। अब नेक्स्ट बात करते हैं Exam Pattern की। तो दोस्तों Exam Pattern की अधिकतर अभ्यर्थियों ये रहता है कि क्योंकि मेडिकल की जितने भी एग्जाम्स होते हैं या मेडिकल का जो सिलेबस भी होता है अधिकतर देखा जाता है कि वो इंग्लिश में ही रहता है। तो अभ्यर्थी ये रहता है कि हमें इंग्लिश में पढ़ पेपर देना होगा या हिंदी में देना होगा। तो दोस्तों जो क्वेश्चन पेपर होगा वो इंग्लिश और हिंदी दोनों में होगा। सब्जेक्ट कौन-कौन से होंगे, फिजिक्स, CHEMISTRY मैंडेटरी है इसमें, और इसमें आप चॉइस में दिया जाएगा आपको मैथमेटिक्स, बायोलॉजी। इसमें पीसीबी और पीसीएम ग्रुप होते हैं। इसमें ग्रुप में अब जैसे ही आप Application Form फिल करोगे तो पीसीबी का हो गया फिजिक्स, CHEMISTRY, बायोलॉजी और पीसीएम का हो गया फिजिक्स, CHEMISTRY, मैथ। तो उस ग्रुप के हिसाब से ही जैसे कि अन्य कोर्सेज भी हैं तो उनमें भी आपको एडमिशन दिया जाता है। तो इसमें अगर आप बीएससी नर्सिंग का बनना चाहते हो तो आपको पीसीबी ग्रुप को एप्लीकेशन फॉर्म फिल करते समय आपको ग्रुप है वो सिलेक्ट करना होगा। जैसे ही दोस्तों इसके फॉर्म एप्लीकेशन स्टार्ट होंगे तो मैं आपको step by step separate details में सारी चीज़ें हैं वो समझा दूंगा, तो आप निश्चित रहिए इसके लिए। और जो ड्यूरेशन ऑफ एग्जामिनेशन है मैंने आपको पूर्व में बता दिया, चार घंटे साढ़े चार घंटे का इसमें रहेगा आपका, नब्बे मिनट ईच पेपर का रहेगा प्रत्येक सब्जेक्ट का। नेक्स्ट है दोस्तों इसका टाइप ऑफ क्वेश्चन। तो क्वेश्चन टाइप दोस्तों इसमें आपका एमसीक्यू टाइप का रहेगा। इसमें आपके कितने मार्क्स के रहेंगे तो आपके दोस्तों इसमें एक क्वेश्चन है वो आपका चार मार्क्स का रहेगा और इसमें नेगेटिव मार्किंग भी रहेगी दोस्तों। Marking scheme the candidate will be awarded four marks, चार नंबर आपको मिलेंगे इसमें, ऑब्जेक्टिव टाइप रहेगा। और नेगेटिव मार्किंग की बात करें दोस्तों तो आपका अगर एक क्वेश्चन रॉन्ग होगा, गलत होगा, तो इसमें आपका एक मार्क्स है वो कट जाएगा। तो वन फोर्थ का इसमें ये रहेगा और इसमें आपके चार मार्क्स एक क्वेश्चन राइट होने पे मिलेंगे। एप्लीकेशन फ़ीस की बात करें दोस्तों तो एप्लीकेशन फ़ीस इसमें आपके जनरल और ओबीसी के लिए हज़ार रुपये है और एससी एसटी कैटेगरी के लिए है वो पाँच सौ रुपये हैं। अब इसके अलावा दोस्तों कुछ अभ्यर्थी ऐसे होते हैं जो फिजिक्स, CHEMISTRY, मैथमेटिक्स, बायोलॉजी इन पीसीएमबी ये ग्रुप होता है दोस्तों। तो इसमें क्या होता है, पीसीएमबी ये ग्रुप होता है। तो अगर कोई अभ्यर्थी है इन चारों सब्जेक्ट का लेना चाहता है, चारों सब्जेक्ट का सेपरेट सब्जेक्ट दोस्तों इसका एग्जाम होगा फिजिक्स, CHEMISTRY, मैथमेटिक्स, बायोलॉजी। तो अगर उनका अगर ग्रुप सेलेक्ट करता है तो उसको ग्यारह सौ रुपये पे करने होंगे। और S C S T category से है और चारों ग्रुप सेलेक्ट करता है दोस्तों तो उसको यहाँ पे साढ़े पाँच सौ रुपये पे करने होंगे दोस्तों, साढ़े पाँच सौ रुपये उनको पे करने होंगे एस सी एस टी के लिए। तो ये एप्लीकेशन फॉर्म फीस हो गई दोस्तों। ये ग्रुप क्या है, किस तरीके से है, ये डिटेल्स में मैं आपको अन्य वीडियो में सारे सिलेबस वगैरह सब कुछ दोस्तों मैं आपको डिटेल्स में बताऊंगा। तो जैसे ही इसके एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट होंगे मैं आपको स्टेप बाय स्टेप सारी चीज़ें वीडियो के माध्यम से आपको डिटेल्स में बताऊंगा। तो दोस्तों अब बात करते हैं कि इसके एप्लीकेशन फॉर्म है वो कब से फिलअप किए जाएंगे। दोस्तों एप्लीकेशन फॉर्म है वो जून के फर्स्ट वीक से स्टार्ट होने की आशंका है, जून के फर्स्ट वीक से स्टार्ट होने की आशंका है। तो जून के फर्स्ट वीक में आप इसके बीएससी नर्सिंग के एप्लीकेशन फॉर्म है वो स्टार्ट हो जाएंगे। और इससे रिलेटेड अगर कोई भी लेटेस्ट अपडेट आती है तो आपको हमारे चैनल के माध्यम से प्राप्त हो जाएगी। तो I hope दोस्तों आपको यह जानकारी पसंद आएगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।